देखिए दोस्तों गुर्दे की बीमारियों को अगर समय रहते पहचान नहीं की गई तो यह जानले वसाबित हो सकती है हम इस वीडियों जानेंगे किडिनी खराब होने के क्या लक्षण होते हैं तो इसमें पहला लक्षण यह हो सकता है यूरिनरी फंक्शन में बदलाओ मतल गुर्दे जो होते हैं वो शरीर से वेश्ट पधारत को बाहर करने में मदद करते हैं जब किडिनी ठीक से काम करना बंद कर देती है तो शरीर में सोडियम जमा होने लगता है जिससे पिंडिलियों में और टकनों में सूजन बढ़ जाती है यह कंडिशन एडिमा क्यालाती ह और यह भी गुर्दे खराब होने के लक्षण हो सकते हैं तो इसलिए अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क करें नंबर तीन पर हो सकता है कि जादा कमजोरी और थकान रहना हर समय हर टाइम कमजोरी और थकान महसूस होना किडिनी की परिशानी के शुरुवाती संकेत है जैस अगर इसी कोई परिशानी है तो दोस्तों जरूर अपने डॉक्टर से संपर्क करें नंबर चार पीट दर्द का कारण आपकी पीट और पेट के किनावर में बिना वजह दर्द महसूस होना किडिनी में इंफेक्शन या कोई और बीमारी का लक्षण हो सकता है इससे लेने के बाद में भी आपकी जो समस्या है वो जसकी तस वहीं की वहीं बनी होई है और आपकी उल्टियां बिल्कुल बंद नहीं हो रही है तो फौरन अपने डॉक्टर से चेक अप करवाएं क्योंकि यह भी गुर्दे के खराब होने का संकेत या लक्षण हो सकता है और ल दोस्तों अगर इस तरह की कोई भी संकेत या लक्षण आपको नजर आ रहे हैं तो इसके लिए आप अपने डॉक्टर से एक बार जरूर संपर्क करें दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो पिलीज इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्रा स्क्राइब करना ना भूलें तैंक यू